वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का state pcs preparation में, जो कि हिस्सा है स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का। साथियों, ये जो आप देख रहे हैं ये है हमारा टेलीग्राम चैनल, जिस पर करीब करीब अभी एक सौ इकसठ लोग हमसे जुड़ चुके हैं। आ, इस टेलीग्राम चैनल पर मैं आपको करंट से जुड़े हुए बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल शेयर करता हूँ, जो न केवल प्री बल्कि बीओ या आर ओ आर ओ या फिर पीसीएस मेंस के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। आ, बाद में मैं उन पर वीडियो भी बनाता हूँ, जिससे आपको अच्छे से वो समझ में आ जाए और उनकी समझ विकसित करके उनसे आने वाले सवालों को आप डिस्कस कर पाओ। ठीक है, तो ये जो टेलीग्राम चैनल है इस पर जुड़ना बिल्कुल फ्री में है, तो इसका लिंक मैं जो है इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, तो अगर आप इससे जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं। ठीक है, तो आज का जो हमारा टॉपिक है जिसकी हम चर्चा करेंगे वो है लद्दाख आंदोलन। लद्दाख आंदोलन अभी बहुत चर्चा में है साथियों, बहुत ही ज़्यादा। ठीक है, इसके बारे में ज़रा बातचीत करते हैं हम लोग। चलिए देखिए, अभी आ, क्या हुआ है, रिसेंटली लद्दाख में एक बहुत ही फेमस पर्यावरण कार्यकर्ता जिनका नाम है Sonam wangchuk, ये जो है धरने पे बैठे हैं, अनशन पे बैठे हैं। अब ये जो Sonam wangchuk हैं ये कोई छोटी मोटी पर्सनैलिटी नहीं है। इनके बारे में ज़रा मैं आपको कुछ इमेजेस दिखा देता हूँ, देख लो भाई। ये जो अभी ये ओपन हो जाएंगे, ठीक है, ओके। <clears throat> तो ये है Sonam wangchuk, इमेज आ जानी चाहिए मे बी, लगता है हमारा वाईफाई थोड़ा स्लो है। ओके, चलिए देखिए ये आ चुके हैं। ये यहाँ पर आप देख लो, ये हैं Sonam wangchuk और ये एक बहुत ही फेमस पर्यावरणीय कार्यकर्ता हैं और इनके ऊपर मूवी भी बनी है, आप लोगों ने ज़रूर से देखी होगी। मूवी का नाम है थ्री इडियट। वो इन्हीं के किरदार के ऊपर, जो रेंचो उसमें जो किरदार है थ्री इडियट में, वो इन्हीं के ऊपर है। ठीक है, तो ये आजकल बैठे हुए हैं भूख हड़ताल पे, तो कोई छोटी मोटी पर्सनैलिटी नहीं है, काफ़ी बड़ी है। तो ये भूख हड़ताल पे बैठे हैं तो बिल्कुल ये एक नेशनल मुद्दा बनता है और नेशनल मुद्दा बनता है तो फिर हमारे एग्जाम के लिए ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, तो Sonam wangchuk 6 मार्च से लगातार अनशन पर बैठे हैं। उनकी भूख हड़ताल का सबसे बड़ा मुद्दा है लद्दाख को संविधान की छठी अनुसूची के अंतर्गत लाना। तो पहले तो हम इनके मुद्दे जानेंगे और दूसरा छठी अनुसूची में क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं उनको जानेंगे, जिससे ये टॉपिक हमारा होलसेल कवर हो जाएगा। Sonam wangchuk ये कह रहे हैं कि आ, सरकार ने जब 4 साल पहले लद्दाख को अलग किया था, 2019 में लद्दाख को जम्मू कश्मीर से अलग कर दिया था, तो उन्होंने वादा किया था कि वह इसको एक अलग स्टेट बनाएंगे। ठीक है, लेकिन अब वह अपनी बात से मुकर रहे हैं, इसीलिए Sonam wangchuk जो है भूख हड़ताल कर रहे हैं और केवल नमक और पानी पी करके जीवित हैं। ठीक है, मेन जो इनकी डिमांड है वो है ये कि लद्दाख को बनाया जाए पूर्ण राज्य। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो सबसे प्राइमरी जो इनकी डिमांड है वो है लद्दाख को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाए। 2019 में, अक्टूबर 2019 में लद्दाख जम्मू कश्मीर से अलग तो हो गया, लेकिन लद्दाख को पूर्ण राज्य का दर्जा आज के समय पर नहीं है। ये केंद्र शासित प्रदेश है, यानी दिल्ली से संचालित होता है, इसके पास अपना कोई ऑटोनॉमस बॉडी नहीं है चलाने वाला। ठीक है, हाँ जी, ठीक। अच्छा, अब इनकी डिमांड क्या है वो ज़रा देख लेते हैं। तो इनकी जो डिमांड है, तो इनकी जो डिमांड है, पहली डिमांड है कि लद्दाख को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाए। दूसरा, स्थानीय लोगों के लिए नौकरियों में आरक्षण दिया जाए, यानी जैसे हमारा उत्तराखंड है तो उत्तराखंड में जैसे आप देखते हैं ग्रुप सी या ग्रुप डी लेवल की जितनी भी जॉब्स होती हैं उनमें उत्तराखंड के लोगों को ही फॉर्म भरने का अधिकार है, है ना। जैसे अभी मान लो ग्रुप डी की कोई वैकेंसी या ग्रुप सी की मान लो कोई वैकेंसी आए, जैसे उत्तराखंड पुलिस की वैकेंसी आए मान लो, तो उत्तराखंड पुलिस की अगर वैकेंसी आएगी तो फिर उसमें उत्तराखंड के लोग ही फॉर्म भर पाएंगे, ये बात ध्यान रखना। यूपी का कोई इंसान सोचे कि वहाँ जा कर के सिपाही बन जाए, दरोगा बन जाए, नहीं बन सकता। डीएसपी तो बन सकता है पीसीएस के थ्रू, लेकिन सिपाही या दरोगा नहीं बन पाएगा। अब अपने यूपी में ऐसा नहीं है, अपने यूपी में तो कोई भी आकर के, अब लेखपाल का फॉर्म आया था तो अंडमान निकोबार से भी फॉर्म पड़ा था। तो इस तरीके का वो डिमांड करना चाहते हैं कि इसके यहाँ के लोगों के लिए रिजर्वेशन दो। ठीक है। दूसरा, लेह और कारगिल के लिए एक एक संसदीय सीट दी जाए। ठीक है, यानी प्रॉपर ये जो है लोकसभा और राज्यसभा में अपना प्रतिनिधित्व चाहते हैं और संविधान की छठी अनुसूची में इनको शामिल किया जाए, ये इनकी मेन डिमांड है। ठीक है, हाँ। इसके अलावा ये कुछ और भी आरोप लगा रहे हैं, जैसे जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटते ही, धारा क्या बेसिकली वो अनुच्छेद है, दोनों राज्यों के लिए विशेष संवैधानिक पावर खत्म हो गई थी। केंद्र ने जम्मू कश्मीर को तो राज्य का दर्जा दे दिया, किंतु लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया है। वांगचुक का कहना है कि केंद्र शासित राज्य होने के कारण यह सत्ता का केंद्र दिल्ली है और इस वजह से यहाँ इंडस्ट्रीज आकर पर्यावरण के साथ तो छेड़छाड़ कर ही रही हैं, साथ ही यहाँ के लोगों के विकास पर भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। तो बेसिकली अपने स्टेट को जो है आ, किस तरीके से डेवलप कर सकते हैं अपने लोगों के माध्यम से, बाहरी लोगों के हस्तक्षेप के बिना, इसके लिए डिमांड कर रहे हैं Sonam wangchuk. और ये डिमांड कर रहे हैं कि भैया छठी अनुसूची में हमें शामिल करो। तो यहाँ पर ये भी ज़रूरी हो जाता है कि आप जान लो ये सिक्स्थ शेड्यूल क्या है, छठी अनुसूची क्या है। देखो मैंने ये भी यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। संविधान का अनुच्छेद दो सौ चवालीस दो और दो सौ पचहत्तर एक के तहत विशेष प्रावधान है छठवीं अनुसूची का। छठवीं अनुसूची का विषय असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन है। ये पॉइंट पेपर में सीधे सीधे आ सकता है कि छठी अनुसूची का विषय क्या है। तो साथियों ध्यान रखना, छठी अनुसूची के अंतर्गत असम, एक सेकेंड, हाँ, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्र शामिल होते हैं। ध्यान रखना ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा आ सकता है। बारदोली कमेटी की सिफारिश के आधार पर संविधान में इस अनुसूची को जगह दी, दी गई। छठी अनुसूची के तहत जनजातीय क्षेत्रों में स्वायत्त जिले बनाने का प्रावधान है। यानी जिन राज्यों में छठी, मतलब जो जो राज्य छठी अनुसूची के अंतर्गत आते हैं वो राज्यों में एक अलग से ऑटोनॉमस बॉडी होगी जो जिले वगैरह फॉर्म कर सकती है, ये उन्हें अधिकार दिया जाता है। ठीक है, राज्य के भीतर इन जिलों को विधायी, न्यायिक और प्रशासनिक स्वायत्तता मिलती है, यानी ये पूरी ऑटोनॉमस बॉडी हो जाती है। उनके पास कुछ न्यायिक अधिकार होते हैं, कुछ कानूनी अधिकार होते हैं और प्रशासनिक अधिकार भी उनको मिलते हैं। राज्यपाल को अधिकार है कि इन जिलों की सीमाओं को घटा बढ़ा तथा परिवर्तन कर सकता है। अगर किसी जिले में अलग जनजातियां हैं जो कई ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट, अगर किसी जिले में अलग अलग जनजातियां हैं तो कई ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट बनाए जा सकते हैं, यानी जनजातियों को आधार बना करके अलग अलग जिलों का निर्माण किया जा सकता है। हर स्वायत्त जिले में एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल एडीसीज बनाने का प्रावधान है। ठीक है, यानी अगर कोई जनजाति इलाका है तो उस जनजाति इलाके को नोटिफाई करते हुए वहां पर अलग जिला उस जगह को घोषित किया जा सकता है। ठीक है, अधिकतम पाँच साल के कार्यकाल वाली एडीसी में तीस सदस्य होते हैं। अब इनके पास अधिकार क्या क्या होते हैं वो जान लो, वो इंपॉर्टेंट है। देखो इनके पास क्या क्या अधिकार होते हैं, तो इनके पास भूमि, जंगल, जल, कृषि, ग्राम पर, ग्राम परिषद, स्वास्थ्य, स्वच्छता, ग्राम और नगर स्तर की पुलिसिंग, विरासत, विवाह, तलाक, सामाजिक सामाजिक रीति रिवाज, खनन आदि से जुड़े नियम कानून बनाने का इनको हक है। ठीक है, हाँ, वैसे तो इसमें मेंबर तीस ही होंगे, लेकिन असम की जो बोडोलैंड जो टेरिटोरियल काउंसिल है उसमें जो है चालीस से ज़्यादा सदस्य हैं और वह उनतालीस विषयों पर कानून बना सकती है, लेकिन नॉर्मल जो एडीसी बनेगी उसमें तीस मेंबर होंगे। अब ये इनके पास अधिकार हैं कि ये जो है भूमि से जुड़े, जंगल से जुड़े, कृषि से जुड़े, है ना, इसके अलावा विरासत, विवाह, तलाक, सामाजिक रीति रिवाज, खनन से जुड़े हुए कानून एडीसी बना सकते हैं। यही सेम अधिकार चाहता है लद्दाख, यही सेम अधिकार लद्दाख चाहता है कि हमको भी छठी अनुसूची में शामिल करो, और जो अधिकार असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को है, ये अधिकार लद्दाख को भी दो। इसीलिए ये जो है यहाँ पर अनशन चल रहा है। बात समझ में आई कि छठी अनुसूची में क्यों शामिल होना चाहते हैं ये, ठीक है। लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि गृह मंत्रालय का तर्क ये है, गृह मंत्रालय कह रहा है हम इनको शामिल नहीं करेंगे। उनका तर्क ये है कि जो छठी अनुसूची को जब बनाया गया था तो ये केवल पूर्वोत्तर राज्यों के लिए ही बनाया गया था, है ना। और आप देखो तो पूर्वोत्तर राज्यों को ही इसमें शामिल किया गया है। छठी अनुसूची में पूर्वोत्तर राज्यों के अलावा अन्य किसी राज्य को शामिल नहीं किया गया है अभी तक। लेकिन हाँ, भारत में डेमोक्रेसी है, Sonam wangchuk कोई छोटे मोटे व्यक्ति नहीं है। अगर वे ज़्यादा डिमांड करेंगे तो भारत सरकार उनकी बात सुनेगी और बिल्कुल जो है इनको भी छठी अनुसूची में शामिल किया जाएगा। मेरा अगर कोई तर्क पूछे कि मेरा तर्क क्या है, तो मेरा तर्क है अगर लोग ज़्यादा डिमांड करते हैं, ज़्यादा आंदोलन करते हैं तो उनको शामिल कर देना चाहिए। भाई लोगों से ही हमारा देश बना है तो लोगों की बातों को ध्यान में रखना चाहिए, तो शामिल करना चाहिए। मेरा इस पर विचार ये है। ठीक है, तो ये हुआ आज का हमारा छोटा सा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा कि क्यों आंदोलन चल रहा है, डिमांड क्या है। ठीक है, इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको फ्री में मिल जाती है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।